हेलो एवरीबॉडी, मैं Dr. Vikram Mhaskar हूं, एक कंधे और घुटने का विशेषज्ञ, और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ चीज ऐसे जो इस मौसम में बढ़ता है, कंधे का दर्द। तो इस वीडियो में हम कंधे के दर्द के बारे में बात करते हैं, ये क्यों होता है, इससे हम घर पे कैसे जूझ सकते हैं। तो याद रखिएगा, कंधा जो है ये एक बॉल और सॉकेट जॉइंट है। बॉल बड़ा होता है, सॉकेट छोटा होता है, जो हम सीख चुके हैं अभी तक। नाउ kandhe me dard kyu hota hai? तो कई कारण हो सकते हैं। इसको हम ब्रॉडली डिवाइड कर सकते हैं इन्फेक्शन के वजह से। कभी-कभी इन्फेक्शन भी चला जाता है जोड़ में, बुखार हो रहा है आपको बहुत दिन से, आप स्टेरॉइड वीरॉइड पे हो, जैसे कोरोना में काफ़ी लोगों ने स्टेरॉइड्स लिए हैं, डायबिटीज़ हो, तो एक बार चौकन्ना रहिए, रहिएगा, ये इन्फेक्शन भी हो सकता है। दूसरा है इन्फ्लेमेशन, जैसे फ्रोजन शोल्डर, जिसके बारे में हमने काफ़ी बात की है, जहां शोल्डर जॉइंट जो है वो जकड़ जाता है, पर अच्छी चीज़ है कि अपने आप यूजुअली ठीक हो जाता है। तीसरा होता है कोई चोट, जैसे कोई फ्रैक्चर हो, कोई रस्सी जो च-, कंधे में, कंधे को चलाती हैं उनमें कोई चोट हो, उनसे भी दर्द हो सकता है। बहुत रेयर केसेस में कभी ट्यूमर व्यूमर भी हो सकता है, पर यूजुअली वो एक्सरेज में, एमआरआईज में दिखाई देती हैं। ये चार मेन Causes हैं दर्द होने के लिए, स्पेशली कंधे में। नाउ ये दर्द हो चुका है आपको, पहली इंपॉर्टेंट चीज है कि डायग्नोसिस क्या है। तो डायग्नोसिस हम कैसे करते हैं? डायग्नोसिस हम करते हैं एक विशेषज्ञ के पास जाके, वो आपको देखते हैं, एक बार रूल आउट करते हैं कि और कोई चीज नहीं है, बस जो डायग्नोसिस उन्होंने बनाया है वही चीज है। वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर डायग्नोसिस में ट्रीटमेंट अलग है। सोचिएगा, अगर कुछ टूटा हो अंदर, रस्सी टूटा हो, हड्डी नहीं, अगर आप वर्जिश करेंगे तो क्या होगा, और भी वो टूटेगी। तो इंपॉर्टेंट है आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। जैसे उन्होंने आइडेंटिफाई किया है, वो आपको फिजियोथेरेपी, सर्जरी कुछ ना कुछ सजेस्ट करेंगे। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कोई भी प्रॉब्लम दो हिस्सों में बटा है, लाइफ सेविंग प्रॉब्लम और लाइफ चेंजिंग प्रॉब्लम। कई चीजों में आपको समय नहीं है सोचने के लिए, जैसे कोई भी लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम, जैसे कोई ट्यूमर हो, कैंसर वाला इन्फेक्शन हो, वो उसकी तुरंत इलाज होनी चाहिए ताकि आप बच पाए, जान को खतरा है। कई ऐसे प्रॉब्लम्स है जैसे रस्सी टूट गई हो, जैसे फ्रोजन शोल्डर हो, ये चीज़ें जानलेवा नहीं होती, आपको समय है अपने आप को इस प्रॉब्लम से वाकिफ करना, एजुकेट करना और फिर ट्रीटमेंट भी शुरू कर सकते हैं। You don't have to jump into it immediately, आपके पास थोड़े दिन हैं सोचने के लिए। अगर आप कन्विंस नहीं हो, आप कुछ घर में ही करना चाहते हो, तो आप क्या कर सकते हैं? तो लेट्स अज्यूम कि कोई मेजर चीज़ नहीं है, बस कोई सूजन है कंधे में जिसके वजह से आपको दर्द हो रहा है, जैसे कोई इम्पिंजमेंट हो या कोई स्मॉल रोटेटर कफ टेयर हो या फ्रोजन शोल्डर हो, तो आपको क्या करना चाहिए? कोई भी प्रॉब्लम जो acute है चोट के कारण, तो सबसे बढ़िया दोस्त आपका है ठंड, मतलब आइस पैक्स। तो पहले तीन चार दिन जब से दर्द शुरू हुआ हो तो आइस पैक्स लगाने से काफी राहत मिलती है। कोई भी चीज जो थोड़ी क्रॉनिक हो, थोड़े दिन से चल रहा है, एक दो हफ्ते हो गए, तीन हफ्ते हो गए, महीने हो गए, तो आप क्या कर सकते हो? गर्म पानी या गर्म की सिकाई। आप इलेक्ट्रिक पैड यूज कर सकते हो, कोई भी हॉट वाटर बॉटल यूज कर सकते हो उसके ऊपर, उससे काफी राहत मिल जाएगी। कहीं मलहम अवेलेबल है मार्केट में जो बेसिकली ठंडाक पहुंचाती है आपके कंधे में, जिससे आप अपने दर्द के बारे में थोड़ी देर के लिए भूल जाते हो, ठंडे के ऊपर फोकस करते हो और आराम मिल जाता है। नाउ अगर आपको कोई टेयर वेयर नहीं है, बस फ्रोजन शोल्डर टाइप है, स्टिफनेस है, तो एक्सरसाइज भी अच्छी चीज़ होती है। आजकल पार्क्स में वो व्हील मिलता है जो आप रोटेट कर सकते हो, आप मूवमेंट कर सकते हो, जेंटल मूवमेंट्स आपके कंधे में, ताकि मूवमेंट आए। पेन एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, याद करिएगा। पेन आपको बचाता है, तो दर्द की बात सुननी चाहिए हमें। ऐसे नहीं होना चाहिए नो पेन नो गेन, मतलब बहुत ही स्ट्रेंथ करके करना, दर्द भी हो रहा है तब भी आप सहन करके कर रहे हो, नहीं। दर्द की बात सुनो, धीरे धीरे से करो। अगर जरूरत से ज्यादा दर्द हो रहा है, मतलब कुछ गड़बड़ है, अपने डॉक्टर के पास तुरंत जाओ और इलाज करिएगा। नाउ योगा आजकल बहुत ही पॉपुलर है। मोदी जी हमें इतना प्रमोट कर रहे हैं और ये हमारी देश का एक एक्सरसाइज करने की तरीका है और हम सबको इसको अपनाना चाहिए। योगा एक बहुत ही tried and tested exercise method है जो एंशिएंट टाइम से हमारे यहाँ चल रही है। इसमें आपकी फ्लेक्सिबिलिटी भी इंप्रूव करती है, स्ट्रेंथ भी इंप्रूव करता है और आपका कंसंट्रेशन भी बेटर होता है। तो योगा क्योंकि एक स्ट्रेच बेस्ड एक्सरसाइज है, मूवमेंट बेस्ड एक्सरसाइज है, वो आपके कंधे के लिए काफ़ी आराम दे सकता है। तो पावर योगा मत करिएगा अनलेस आप एक्सपर्ट हो या आपने ट्रेनिंग लिया है इसके लिए, पर बेसिक योगा आप सब कर सकते हो। ये इंटरनेट पे भी अवेलेबल है या कोई योगिक गुरु से आप बात करके शुरू कर सकते हो। ये आपके सारे जोड़ों के लिए अच्छा है। ना दर्द बहुत ज़्यादा हो गया है, आप क्या कर सकते हो घर पे? आपका डॉक्टर नहीं मिल रहा, कोई हेल्प नहीं मिल रहा इमीडिएटली, आप कुछ करना चाहते हैं। तो जैसे मैंने आपको समझाया, ठंडे या गर्म पानी की सिकाई और अपने पास हमेशा एक लो डोज पेन किलर होना चाहिए जो आप ले सकते हो और मलहम लगा सकते हो उसके ऊपर। तो ये घरेलू नुस्खे हैं। आप चाहो तो ये करने के बाद तब भी दर्द ना कम हुआ तो आप डायरेक्टली अपने डॉक्टर के पास जाइएगा। आप इसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, कंधे का दर्द से बच कैसे सकते हो? याद रखना, कंधे की बात सुनो। कोई भी ऐसी चीज नहीं करनी चाहिए जिससे कंधे को तकलीफ होता हो। दर्द एक ऐसी भाषा है जिससे कंधा आपसे बात करता है, तो उसकी बात सुनो। कोई भी नई चीज करने से पहले, आपने बहुत दिन से कोई स्पोर्ट्स नहीं खेला या वर्कआउट नहीं किया, आप तुरंत जा रहे हो जिम में, तुरंत पूरा एक्सरसाइज मत करिएगा, धीरे धीरे से, जोर का झटका धीरे से लगना चाहिए बॉडी में। तो वार्म अप करना बहुत इंपॉर्टेंट है कोई भी एक्सेस एक्सरसाइज करने से पहले। तो warm up and cool down. Warm up तकरीबन 10-15 मिनट एक्सरसाइज करने से पहले, जहां आप स्ट्रेच करते हो, थोड़ा जॉगिंग करते हो ताकि मांसपेशियों में खून जाए, और कूल डाउन एक्सरसाइज करने के बाद भी थोड़ी देर बैठ जाइए, 10-15 मिनट बॉडी को रिलैक्स होने दो, फिर बाइक वाइक चला के घर चले जाइए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको पसंद आया तो please like and subscribe to my channel. Thank you.